ये है एक 10 वाट का अडेप्टर और ये है एक 40 वाट का अडेप्टर। अब दोनों का साइज लगभग सिमिलर है, तो ये पॉसिबल कैसे हो पाया? तो ये इसीलिए पॉसिबल हो पाया क्योंकि अब तक जो हम यूज़ करते हुए आए थे वो नॉर्मल अडेप्टर है, बट ये एक GaN एडाप्टर है, यानी कि Gallium Nitride. अब इन दोनों अडेप्टर में डिफरेंस क्या है? तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि नॉर्मल अडेप्टर काम किस तरह से करता है। अब देखो, हमारे घर में जो एसी करंट आता है उसी एसी करंट को ये अडेप्टर डीसी लो करंट में कन्वर्ट करता है एंड हमारे फोन को चार्ज करता है। और इस अडेप्टर के अंदर लगा हुआ है सिलिकॉन बेस्ड आईसी जो ये काम करते हैं, मतलब कि एसी करंट को डीसी लो वोल्टेज में कन्वर्ट करना। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम शुरू होता है और नॉर्मल एडाप्टर में दो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो जब सिलिकॉन बेस्ड आईसी से करंट पास होता है तो उसमें बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस होता है, जिसके कारण आपने देखा होगा कि चार्जर काफी ज्यादा हीट होता है। अब नॉर्मल एडाप्टर में दूसरा बड़ा प्रॉब्लम, ये जो सिलिकॉन आईसीज होता है इसे एक लिमिट तक ही छोटा किया जा सकता है, जिसके कारण नॉर्मल एडाप्टर काफी ज्यादा भारी और बल्कि भी होता है। मतलब नॉर्मल चार्जर ज्यादा एनर्जी वेस्ट कर रहा है और हीट भी ज्यादा हो रहा है, जिसके कारण आपने देखा होगा कि नॉर्मल जो एडाप्टर्स होते हैं ये बहुत ही जल्द खराब हो जाते हैं या फिर खराब होने का चांस काफी ज्यादा रहता है। अब बात करते हैं इस नए टेक्नोलॉजी चार्जर के बारे में, यानी कि GaN चार्जर के बारे में। बेसिकली नॉर्मल एडाप्टर में जो सिलिकॉन बेस्ड आईसीज हमें देखने को मिलता था, उसी सिलिकॉन को हटा के यहाँ पे Gallium Nitride डाल दिया गया है। अब Gallium Nitride यूज करने से तीन फायदा हुआ है। सबसे पहला एफिशिएंसी करंट फ्लो। तो GaN आईसीज सिलिकॉन के मुकाबले तीन गुना ज्यादा एफिशिएंसी से करंट पास करता है। दूसरा, सिलिकॉन चार्जर के मुकाबले GaN चार्जर काफी कम हीट प्रोड्यूस करता है। एंड तीसरा, हीट कम प्रोड्यूस हो रहा है, जिसके कारण इसके अंदर जो आपस में कंपोनेंट्स है उसे और नजदीक लाया जा सकता है एंड जिसके कारण ये काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट एंड पोर्टेबल साइजेस में बनाया जा सकता है इस टाइप की GaN chargers. तो अगर आप चार्जिंग का फुल पोटेंशियल इस्तेमाल करना चाहते हो तो GaN चार्जर बाय कर लो। बट क्वेश्चन वही है ना कि क्या आपकी फोन में GaN चार्जर सपोर्ट करेगा? तो यस, डेफिनेटली करेगा, बट आपको दो चीज का ध्यान रखना है। सबसे पहला तो आप जो भी GaN चार्जर बाय करोगे आपका फ़ोन की लिमिट के हिसाब से बाय करो। ऐसा नहीं कि आपका फ़ोन 40 वाट सपोर्ट करता है, आपने 100 वाट GaN चार्जर बाय किया एंड आपने सोचा कि आपका फ़ोन 100 वाट में चार्ज होगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा, आपका फ़ोन 40 वाट में ही चार्ज होगा। एंड दूसरा चीज़, ऐसा नहीं कि चार्जर लगाने से ही आपका फ़ोन चार्ज होगा, आपको 40 वाट सपोर्टेड केबल भी चाहिए जो इस चार्जर को एंड आपके फ़ोन को हैंडल कर सके। नॉर्मली जो केबल मार्केट में हमें देखने को मिलता है वो 18 वाट 20 वाट तक ही सपोर्ट करता है, या फिर अगर आपकी फ़ोन के डब्बे में वो ऐसा कोई केबल आया है तो केबल का इस्तेमाल करके अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। अब इसका फायदा एक और चीज़ में होगा। सपोज अभी आप किसी एक ब्रांड का स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रहे हो, लेट्स से एप्पल का, आगे चल के आपको एप्पल अच्छा नहीं लगा, आप सैमसंग की ओर जाना चाहते हो या फिर सैमसंग अभी आप इस्तेमाल कर रहे हो, कल को अगर आपको पसंद नहीं आया सैमसंग का फ़ोन तो फिर आप एप्पल का बाय करो, तो उस केस में भी गैन चार्जर आपका सपोर्ट करेगा। बाकी इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेस्ट गैन चार्जर्स का लिंक दे रहा हूं जिसे आप अभी के समय पे बाय कर सकते हो। साथ साथ fast charging सपोर्ट करने वाला चार्जर केबल का भी लिंक दे रहा हूं जिसे आप अपने हिसाब से बाय कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। बाकी अगर आपके मन में कोई और डाउट्स है, क्वेरीज है तो नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.